हेव wolves आप सभी को TMS के और एक नया वीडियो में स्वागत है तो आज इस वीडियो में आम बात करने जा रहा है सलमान खाण का एक नया मूवी आ रहा है किसी का भाई किसी की जान भाई बहुत बड़ा मूवी होने वाला है बॉलिवड का तो ए मूवीने एक रैकोर्ट क्रिए कर दिया मतलब इसका फेस्बूंग में व्यूज आप देखोगे तो अगर तो नाइन मिलियन से जादा व्यूज है और यूटूब में पांच दिन में पाचास मिलन के उपर व्यूज है भाई ये बहुत बड़ा रेकोर्ड कर दिया है इस गाने ने अगर आप गाने को भी छोड़ दो तो भाई ये सलमान खान का बहुत बड़ा मूवी होने वाला है क्यूंकि सबी लोग बोर रहा है कि बॉल्यूड डूब जा रहा है साउथ इं इंडियान मूवी आगे आ रहा है इसका मतलब कोई नहीं है कर बॉल्यूड को तो बुरा बोलना नहीं चाहिए न तो इसलिए ये मूवी सलमान खान के कैरियर के लिए बहुत ही जदा इंपोर्टेंट एक मूवी होने वाला है मेरे हिसाब से ये मूवी हीट करने वाला है क् इस मूवी का जो डिरेक्टर है वो है फरत सामजी जिसने पहले बहुत बड़े बड़े फ्लिम दे चुके है बॉल्यूड को जैसे कि चेननाई एक्सप्रेस 2013 में आ था और हाउसफूल 2 2012 में आ था और हाउसफूल 4 जो 2019 में आ था भाई क्या ही मूवी दिया है इस डायरेक् काफी कर चुके है इस में से बहुत ज्यादा फेमास है कुछ दिन पहले आया ब्रह्मास्तो पाट वान उसके पहले यह जवानी है दिवानी 2013 में आ था भाई बहुत बड़ा फ्लिम था यह तो भाई इतना सब देख के बाद मुझे लगता है यह मूवी जरूर से हिट करेग और कुछ दिन पहले सारुक खन का यह पठान मुवी भाई कैसे सुपर हिट होगे आपको पता ही नहीं चला इस मुवी ने वाल्ड वाइट हजार करोर से भी ज्यादा पैसे कमा चुका है तो आप यह मान सकते हो कि सारुक खन का फ्लिम यह हिट हुआ है तो भाई सल्वान ख के टाइम पर यह मुवी रिलीज होने जा रहा है तो सच बता हो तो मैं इस मुवी के लिए बहुत ही ज्यादा एकसाइट हूँ आप कितने एकसाइट है सल्मान खन के इस मुवी के लिए जरूर से कॉमेंट करके बताना और आपको अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो ला एकसी वीडियो में अगला वीडियो होगा वाई सारुक खन का जवान मुवी को लेकर तो आप मेंसे कोई भी उस वीडियो को मिस मत करना जरूर से वो वीडियो चेक आउट करना तो आज के लिए बाई बाई अच्छे से रहना खुश रहना